Hello everyone, welcome to study journey with you. Friends, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। जैसा कि मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि मैं आपका CDP का जो रिवीजन है वो 30 को करवाने वाली हूँ, तो उसी लिए मैं आप लोगों की एक वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ जिसके अंदर जो मैंने अपने नोट्स बनाए थे फ्रेंड्स, ये मैंने अपने एग्जाम के टाइम पे बनाए थे, वही मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। आप लोगों की अगर इसमें से हेल्प होती है तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। फ्रेंड्स, सभी का एग्जाम है तो अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए ताकि और लोगों का भी भला हो सके। फ्रेंड्स, मैं बहुत बिजी थी, लेकिन मैंने सिर्फ आप लोगों के लिए, क्योंकि आप लोग देख भी रहे होंगे कि वीडियो आने में बहुत ही लेट हो गया है, तो मैंने आप लोगों के लिए टाइम निकाल करके ये वीडियो बनाई है। तो वीडियो को ध्यान से समझिएगा, शायद आप लोगों के कुछ 10-5 नंबर की इस वीडियो से हेल्प हो सके। देखते हैं हम किस किन टॉपिक को इस वीडियो में कवर करते हैं। बल्कि हम अभिप्रेरणा एंड आरटीई, एनसीएफ ये तो करने ही वाले हैं। तो देखते हैं फ्रेंड्स, अभिप्रेरणा से स्टार्ट कर रहे हैं, मोटिवेशन से स्टार्ट कर रहे हैं। आप लोग मोटिवेट होंगे ऐसी उम्मीद करती हूँ आपके एग्जाम को लेकर के। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जो मोटिवेशन शब्द है वो किस लैंग्वेज का है? लैटिन लैंग्वेज का है। मोटिवेशन अभिप्रेरणा होती क्या है? मोटि-, मोटिवेशन, मोटिवेशन का मीन्स होता है टू मूव, प्रेरक शक्ति काम करने के लिए जो मजबूर कर दे, ठीक है, वो क्या होती है? अभिप्रेरणा। जो हमें काम करने के लिए मजबूर कर दे वो क्या होती है फ्रेंड्स? अभिप्रेरणा। आप सब लोग जानते हैं मोटिवेशन के बगैर तो कुछ भी संभव ही नहीं है, क्योंकि मोटिवेशन ही एक ऐसी चीज़ है जो आप लोगों को सही मार्गदर्शक दिखा सकता है। स्किनर, अभिप्रेरणा अधिगम का सर्वोच्च राजमार्ग स्वर्णपथ हृदय होती है। जो अभिप्रेरणा होती है फ्रेंड्स, जो अभिप्रेरणा होती है वो अधिगम का सर्वोच्च राजमार्ग स्वर्णपथ या हृदय होती है। इस लाइन को अच्छे से याद रख लेना। ये किसने कहा था? स्किनर ने। तो आपसे यहीं से क्वेश्चन बन जाता है। फ्रेंड्स, हम सिर्फ एग्जाम के पॉइंट टू पॉइंट बातें करेंगे, ठीक है, कोई भी टाइम वेस्ट नहीं होगा। आप लोग वीडियो को कंप्लीट देखना, ओके। स्किनर ने क्या कहा था? जो अभिप्रेरणा है वो अधिगम का सर्वोच्च राजमार्ग स्वर्णपथ और हृदय होती है। ऐसा किसने कहा था? स्किनर ने कहा था। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। विलियम मैकडूगल ने क्या कहा था अभिप्रेरणा के बारे में? अभिप्रेरणा शारीरिक मनोहिक मनोदैहिक दशाएं होती हैं जो हमें किसी कार्य को करने के लिए प्रेरित करती हैं। इन दोनों डेफिनेशंस को ध्यान रखना है। ये वाली जो है सर्वोच्च राजमार्ग किसने कहा था, ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऐसा स्किनर ने कहा था। आपको यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिलेगा। देन उसके बाद गुड, गुड ने का, क्या कहा था? क्रिया को उत्तेजित करने, जारी रखने और नियंत्रित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अभिप्रेरणा। फ्रेंड्स, आप लोग समझ सकते हैं कि अभिप्रेरणा क्या होती है, मोटिवेशन क्या होता है। भी हम किसी भी काम को करने के लिए मजबूर हो जाते हैं, हमें इतना जोश हिम्मत आ जाती है। आप लोग समझ सकते हैं ना अभिप्रेरणा क्या होती है। बस सभी ने उसकी वर्डिंग्स अलग अलग दी है, सभी का कहने का तरीका अलग अलग है। तो जो अभिप्रेरणा होती है वो दो तरीके से हो सकती है, उसके लिए या तो आंतरिक प्रेरक होंगे या फिर बाह्य प्रेरक होंगे। आंतरिक प्रेरक कैसे होते हैं? प्राकृतिक होते हैं, स्वाभाविक होते हैं, जबकि जो बाह्य प्रेरक होंगे वो क्या होंगे? मानव निर्मित होंगे। अगर आप लोग पूछेंगे कि इनमें से कौन सी अच्छी अभिप्रेरणा होती है, तो जो आंतरिक प्रेरक से आपके अंदर अभिप्रेरणा आती है वो अच्छी अभिप्रेरणा होगी, ठीक है, वो सकारात्मक प्रेरक होते हैं।
शरीर से उत्पन्न होती है, जैसे कि भूख, संवेग, नींद, काम, ठीक है। तो ये क्या होती है? आंतरिक प्रेरक। बाह्य प्रेरक बाह्य वातावरण से प्राप्त होते हैं, जैसे कि पद, प्रतिष्ठा, संज्ञा, हमें सजा देना, पुरस्कार देना, ये सब किस में आ जाते हैं? बाह्य प्रेरक में। उसको क्या कहते हैं? नकारात्मक प्रेरक। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, यहाँ से क्वेश्चन आपके पास आ जाएगा। पद प्रतिष्ठा वगैरह है वो कौन से प्रेरक का काम करते हैं, आंतरिक प्रेरक या बाह्य प्रेरक? तो किस प्रेरक का काम करते हैं? बाह्य प्रेरक का काम करते हैं। अब जो अब्राहम मैस्लो थे उनके अनुसार जो प्रेरक होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं, ये भी याद रखने हैं। अब्राहम मैस्लो के अनुसार प्रेरक टू टाइप्स के कौन कौन से? जन्मजात और अर्जित। कौन कौन से? जन्मजात और अर्जित। देन उसके बाद थॉमसन ने भी दो बताए हैं, स्वाभाविक और कृत्रिम। ये बेशक से आप बिल्कुल भी याद मत रखना। उसके बाद आता है मूल प्रवृत्तियों का सिद्धांत। जो मूल प्रवृत्तियों का सिद्धांत है, अभिप्रेरणा के अंदर इतनी चीजों को आपको अच्छे से याद रखना है। बाकी जो ये कंप्लीट नोट्स हैं ये मैं आपको फ्रेंड्स टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर दूंगी। और हाँ फ्रेंड्स, एक शिकायत और भी थी आप लोगों की, जो मैंने और भी वीडियो बनाई है हिंदी की, इंग्लिश की, उनके नोट्स आपको नहीं मिले हैं तो उनके नोट्स भी आपको आज शाम तक मैं टेलीग्राम पे अपलोड करवा दूंगी, ठीक है। तो जो मूल प्रवृत्तियों का सिद्धांत है वो किसने दिया है? विलियम मैकडूगल ने लिया है। अगर मैं आपको डिटेल में करवाने लगूंगी तो फ्रेंड्स आप लोग समझते हैं कि जो साइकोलॉजी है वो 20-22 घंटे में भी कंप्लीट नहीं हो सकती, और मुझे तो आपको एक शॉर्ट एंड स्वीट रिवीजन करवाना है। ओके, तो कितनी मूल प्रवृत्तियां दी हैं उन्होंने? चौदह, चौदह तरह के संवेग और मूल पर, पर, प्रवृत्तियां बताई है। ये आपको याद रखनी है कि जो क्रोध है, क्रोध युयुत्सा, ऐसे याद रखना, क्रोध का जो संवेग है उसकी मूल प्रवृत्ति युयुत्सा, इस तरह से इन चीजों को याद रखना होगा आपको। इनको ना अच्छे से याद कर लेना। क्रोध, युयुत्सा, भय, पलायन, भूख, भोजन अन्वेषण, एकाकीपन, सामूहिकता, करुणा, शरण-, शरणागति, आमोद, हास्य, घृणा निवृत्ति, कामुकता, कामवृत्ति, प्रतिभाव रचनात्मक, आश्चर्य, जिज्ञासा, आत्महीनता, दयनीय, स्वामित्व संग्रहण, आत्माभिमान, गौरव, वात्सल्य, पुत्रेच्छा। तो इनको अच्छे से याद कर लेना, यहाँ से आपको जरूर क्वेश्चन में देखने को मिलेगा। फ्रेंड अब इतना टाइम बिल्कुल भी नहीं है, शायद मैं आपको नेक्स्ट टाइम कभी प्रिपरेशन करवाऊँ तो आपको डिटेल में चीज़ें करवाऊँ, लेकिन अभी मैं आपको बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बता रही हूँ, तो आपको उन चीज़ों को अच्छे से याद रखना है, ठीक है। और आपने पहले पढ़ा हुआ है, ऐसी मैं उम्मीद कर रही हूँ आप लोगों से, ठीक है। जो अभिप्रेरणा चक्र होता है वो देखिए, हिलगार्ड महोदय ने अभिप्रेरणा चक्र के तीन सोपान बताए हैं। हिलगार्ड महोदय ने कितने सोपान बताए हैं? तीन। ये तीनों आपको अच्छे से याद रखने हैं क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है। फर्स्ट आवश्यकता, सेकंड चालक और थर्ड प्रोत्साहन। तो सबसे पहले हमें किस चीज़ की क्या होगी भाई, आवश्यकता महसूस होनी चाहिए ना। जब हमें हमारे पास कोई कमी या अधिकता महसूस होगी हमें, तभी तो उसके अंदर क्या होगा, जो आगे जो चालक है वो आएगा। चालक के तो दूसरे नाम है प्रणोद, प्रेरक, कारक, तनाव, अंतर्नोद भी कहते हैं, ठीक है। देन उसके बाद प्रोत्साहन, चालक को समाप्त करने के लिए कोई वस्तु या क्रिया का करना, ठीक है। जैसे कि हमें किसकी कमी महसूस हुई, पानी की कमी महसूस हुई, तो ये क्या हुई हमारी आवश्यकता। अब हमने क्या किया, पानी पिया, तो वो क्या हुआ, चालक, ठीक है।
और उसके बाद प्रोत्साहन, जो हमारी प्यास थी पानी पीना, ठीक है, पानी पी लिया तो हमारी प्यास क्या हो जाएगी, शांत हो जाएगी। तो इस तरह से चीज़ों को आपको याद करना है। नेक्स्ट देखिए, अभिप्रेरणा के सिद्धांत, उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत स्किनर किसने दिया था? उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत किसने दिया है? स्किनर ने दिया है। चालक का सिद्धांत क्लार्क लियोनार्ड हल ने दिया है। चालक का सिद्धांत क्लार्क लियोनार्ड हल ने दिया है। प्रोत्साहन का सिद्धांत वोल्सेम कॉफमैन ने दिया है। मनोविश्लेषण का सिद्धांत सिगमंड फ्रायड ने दिया है। उपलब्धि अभिप्रेरण सिद्धांत David C McCullough and Atkinson ने दिया है। आवश्यकता पदानुक्रम का सिद्धांत अब्राहम मैस्लो ने दिया है। और उसके साथ उसके अंदर क्या क्या क्रम बताए गए हैं वो भी देख लीजिए। दैहिक आवश्यकता, सुरक्षा आवश्यकता, स्नेह आवश्यकता, सम्मान आवश्यकता और आत्मसिद्धि, ये पांच स्टेप बताए हैं, ठीक है। एक पिरामिड दिया है किसने? आवश्यकता पदानुक्रम का सिद्धांत जो किसने दिया है? अब्राहम मैस्लो ने दिया है। तो आपको इन क्रम को भी याद रखना है। फ्रेंड्स, मुझे लग रहा होगा कि आप लोग सोच रहे होंगे मैं डिटेल में नहीं करवा रही हूँ। डिटेल में नहीं करवाऊंगी, आपको सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट बताऊंगी। आपको इन पॉइंट्स को ही याद रखना है। अब दो तीन दिन ही है आपके पास, तो इनका आपका एक अच्छे से रिवीजन हो जाएगा। दैहिक आवश्यकता, सुरक्षा आवश्यकता को प्राथमिक बोलेंगे, स्नेह आवश्यकता, सम्मान आवश्यकता को द्वितीयक, और जो उच्चतर स्तर होता है, पूछ लेता है कि अब्राहम मैस्लो के अनुसार अभिप्रेरणा का जो पिरामिड दिया है उसके अंदर जो उच्चतर आवश्यकता का स्तर होगा वो क्या होगा, तो आत्मसिद्धि है वो उच्चतर आवश्यकता का स्तर होगा। प्राथमिक पूछा जाए तो दैहिक और सुरक्षा आवश्यकता हमारी क्या हो जाएंगी, प्राथमिक हो जाएंगी। नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है चिंतन। चिंतन क्या होता है? मनुष्य की वह शक्ति जिसके द्वारा वह किसी कार्य व्यवहार को पूर्णता तक ले जाता है। मनुष्य की वह शक्ति जिसके द्वारा वह किसी कार्य या व्यवहार को उसकी पूर्णता तक ले जाता है, वही क्या कहलाता है? आपका चिंतन कहलाता है। चिंतन कैसी क्रिया होती है? चिंतन एक मानसिक गत्यात्मक क्रिया है। ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। चिंतन एक कैसी क्रिया है? मानसिक गत्यात्मक क्रिया है, ठीक है, स्टेटिक नहीं है, ये कैसी है? गत्यात्मक है। सबसे पहले क्या होता है? कोई कार्य होता है, कोई समस्या आती है, फिर देन उसके बाद चिंतन होता है और फिर क्या होता है, लास्ट में उसी का समाधान हो जाता है। तो हम्प्रे जो था, हम्प्रे, हम्प्रे ने क्या डेफिनेशन दी थी, इसको भी याद रखना है। डेफिनेशन HTET के एग्जाम में बहुत पूछी जाती हैं। हम्प्रे के अनुसार चिंतन का जन्म समस्या के समय होता है। चिंतन का जन्म कब होता है? समस्या के समय होता है। और रोस ने क्या बताया है? चिंतन एक मानसिक गत्यात्मक क्रिया है। ये किसने बताया है? रोस। सीधा क्वेश्चन बन सक बनेगा यहाँ से कि चिंतन एक मानसिक गत्यात्मक क्रिया है, ऐसा किसने बताया? तो ऐसा किसने बताया है? रोस ने बताया है। चिंतन मूल रूप से दो प्रकार के होते हैं, ऐसा किसने बताया है? जिम्बार्डो ने बताया है, स्वैली चिंतन और यथार्थ चिंतन। स्वैली चिंतन जो कोरी कल्पनाएं होती हैं, अवास्तविक, झूठा। स्वैली चिंतन कैसा होता है? अवास्तविक। यथार्थ चिंतन सत्य होता है, वास्तविक होता है। कल्पना के साथ साथ कार्य क्या होता है उसके अंदर? वास्तविक होता है यथार्थ चिंतन में।
देन तीन टाइप्स और हो सकती है किसकी? यथार्थ चिंतन की, मूर्त चिंतन, अमूर्त चिंतन और आलोचनात्मक चिंतन। अब मूर्त चिंतन क्या होता है? मूर्त चिंतन को अभिसारी चिंतन भी कहा जाता है, अभिसारी को निगमनात्मक चिंतन भी कहा जाता है। जो प्रत्यक्ष परिस्थिति पर सोचना, वैसा का वैसा व्यवहार पर प्रकट करना, प्रतिभाशाली बालक ध्यान केंद्रित। जो प्रतिभाशाली बालक होंगे वो किस कैटेगरी में आते हैं? मूर्त चिंतन वाली कैटेगरी में आते हैं। मूर्त चिंतन का दूसरा नाम अभिसारी चिंतन है, निगमनात्मक चिंतन है। फ्रेंड्स, आपने जो और दूसरे टॉपिक है CDP के वो तो काफ़ी बार पढ़ लिए होंगे, लेकिन ये आप नई चीज़ें पढ़ रहे होंगे और ये आपके एग्जाम में ऐसे कि ऐसे आपको देखने को मिल जाएंगे। मूर्त चिंतन होता है, उसका दूसरा नाम अभिसारी चिंतन है, निगमनात्मक चिंतन है। इसके अंदर प्रत्यक्ष परिस्थिति पर सोचना, वैसा का वैसा व्यवहार प्रकट करना मूर्त चिंतन के अंदर आता है। ऐसा कौन करता है? जिनका ध्यान केंद्रित होगा, जो प्रतिभाशाली बालक होंगे वो मूर्त चिंतन करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास क्या आ जाता है? अमूर्त चिंतन। अमूर्त चिंतन को अपसारी चिंतन या आगमनात्मक चिंतन या सर्जनात्मक चिंतन कहा जाता है। इसके अंदर बालक क्या होता है? सृजनशील बालक होता है। यहाँ पर बालक कैसे होते हैं? सृजनशील होते हैं। अमूर्त विचारधारा को समझने की क्षमता, भाई मूर्त यानी जो उनके सामने था उसी के ऊपर वो अपना ध्यान केंद्रित कर पा रहे थे, तो वो तो प्रतिभाशाली बालक में आएगा। और जो अमूर्त है उसके अंदर सृजनशील बालक आएंगे, वो क्या कर पाते हैं? कल्पना कर पाते हैं। अमूर्त विचारधारा की समझने की उनकी क्षमता होती है, उनका दृष्टिकोण व्यापक होता है, नवनिर्माण कर सकते हैं और क्या होते हैं? सदैव सफल होते हैं। उसके बाद आ जाता है आलोचनात्मक या विश्लेषणात्मक चिंतन। सही गलत क्या, कब, कैसे, कितना, ये सब सवाल उनके दिमाग में चलते हैं। तो और क्या वास्तविक है, क्या सही है, ऐसा उन सब के अंदर चलता रहता है। तो वो क्या होता है? आलोचनात्मक चिंतन होता है। और इसके अंदर बच्चा क्या होता है? शत प्रतिशत सफल होता है। और आपसे यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो सर्वोत्तम है, सर्वोत्तम चिंतन कौन सा होता है? तो सर्वोत्तम चिंतन कौन सा होता है? आलोचनात्मक या विश्लेषणात्मक चिंतन सर्वोत्तम चिंतन होता है। आपको यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन मिलेंगे, परेशान मत होइए, ठीक है। बाल चिंतन, बचपन से किया जाने वाला चिंतन, बचपन में करते हैं वो चिंतन क्या होता है? बाल चिंतन। बाल चिंतन का विकास भाषा विकास के बाद शुरू होता है। जीन पियाजे के अकॉर्डिंग लगभग दो वर्ष तक क्या, लगभग दो वर्ष में क्या आ जाता है? बाल चिंतन आ जाता है, यानी पूर्व प्रत्यात्मक अवस्था में। नेक्स्ट देखिए, बालक में पाए जाने वाले कुछ चिंतन देखिए। बालक में कौन कौन से चिंतन मिलते हैं? प्रत्यक्षात्मक चिंतन, सजीव चिंतन, काल्पनिक चिंतन और आगे देखेंगे प्रतीकात्मक चिंतन। प्रत्यक्षात्मक चिंतन क्या होता है? पूर्व अनुभव या किसी व्यवहार की आकृति के कारण व्यक्ति वस्तु के प्रत्यक्ष होने पर आने वाला चिंतन। जो प्रत्यक्षात्मक चिंतन है वो उसके कुछ पूर्व अनुभव होते हैं और वो सामने जिस व्यक्ति को व्यक्ति को वस्तु को देखता है उसके अकॉर्डिंग उसके मन में जो विचारधारा आने लगती है वो क्या होती है? हमारी प्रत्यक्षात्मक चिंतन कहलाता है।
सजीव चिंतन के अनुसार क्या होता है? पियाजे के अनुसार एक दो वर्ष की आयु के बाद का बालक कई साल तक सभी चीज़ों को सजीव मानता है। बिल्कुल सही है ये बात, ठीक है। जो क्या होते हैं, दो साल से बड़े जो बच्चे होने लगते हैं वो सभी चीज़ों को क्या मानने लगते हैं, सजीव मानने लगते हैं। अब वो अपनी गुड़िया से बच्चा खेल भी रहा है तो उसको भी क्या मानता है, सजीव मानता है, भाई मेरी गुड़िया कब सोएगी, कब उठेगी, गुड़िया खा नहीं रही, तो वो क्या होता है, सजीव चिंतन होता है। काल्पनिक चिंतन कौन सा होता है? बालक अपने अनुभवों के आधार पर भविष्य को लेकर सोचता है, भविष्य की कल्पना करने लगता है, जो उसने पीछे देखे हैं अपने घर में, परिवार में, जो भी उसने व्यवहार देखा है उसके आधार पर वो आगे कल्पना करता है, वो क्या होता है, काल्पनिक चिंतन होता है। नेक्स्ट आ जाता है प्रतिमात्मक चिंतन। जब एक बालक के द्वारा किसी पूर्व व्यवहार के कारण कोई विचार प्रत्यय मस्तिष्क में पैदा होता है तो उसके अनुसार व्यवहार करता है। प्रतिमात्मक चिंतन यानी उसने पहले जो बच्चे ने जो देखा है, पूर्व व्यवहार उसके साथ जो बीता है, ठीक है, उसी के अनुसार उसके दिमाग में जो मस्तिष्क में जो विचार हैं वो पैदा हो जाते हैं और उन्हीं के अनुसार वो व्यवहार करने लगता है। कल्पना नहीं करता, उन्हीं के अनुसार वो क्या करता है भाई, व्यवहार करता है। तो वो क्या होता है, प्रतिमात्मक चिंतन होता है। जैसे कि अभी मान लो एक परसेंट कि किसी बच्चे का जो कोई भी उसका जो रिलेटिव है वो आया है, ठीक है, मामा लगा लो, मामा आए हैं, तो वो कुछ लेकर के एक, एक बार वो क्या लेकर के आ गए भाई, केला लेकर के आए, तो बच्चा दूसरी बार भी क्या सोचेगा कि मेरे मामा क्या लेकर के आएंगे, केला लेकर के आएंगे। उसकी प्रतिमा बना लेगा, भाई केला आएगी घर में तो क्या आएगा, मामा आएगा, ठीक है। तो वो क्या होता है, प्रतिमात्मक चिंतन होता है, उसी तरह का व्यवहार करना शुरू कर देता है। तार्किक चिंतन नौ से ग्यारह वर्ष का बच्चा जो होता है, तर्क व्यवहार, वो नौ से ग्यारह वर्ष के बच्चे के बीच में क्या आ जाता है, तर्क वितर्क की भावना आ जाती है, तार्किक चिंतन डेवलप हो जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। अब कल्पना और चिंतन के अंदर क्या डिफरेंस होता है ये भी देख लीजिए। कल्पना केवल सोचना, बिना तर्क कार्यों के परिणाम नहीं। चिंतन तर्क के बिना संभव नहीं, निश्चित परिणाम। जो कल्पना होती है वो क्या होती है भाई, एक तरह से कोरी कल्पना ही होती है, सिर्फ क्या बनाते हैं उसके अंदर, हवाई के लिए बनाए जाते हैं, उसके अंदर कोई तर्क वितर्क नहीं होता, ठीक है, और उन कार्यों के कोई परिणाम भी नहीं निकलते। जो कल्पना होती है वो तो क्या है, प्राथमिक स्तर है, जो प्राइमरी मतलब फर्स्ट लेवल पे आएगा, ठीक है, कल्पना है। और जो सेकंड लेवल पर इसके पहुंचेगा, यानी जो उच्च स्तर होगा, द्वितीयक स्तर होगा, वो क्या होगा, चिंतन। चिंतन जो क्या होता है वो तर्क के बिना संभव ही नहीं है, लेकिन कल्पना में कोई तर्क की बात नहीं होती और चिंतन बगैर तर्क के संभव ही नहीं है और उसके परिणाम जरूर निकलते हैं। कल्पना चिंतन की क्या है भाई, प्राथमिक स्थिति है, कल्पना चिंतन की प्राथमिक स्थिति है। तो फ्रेंड्स ये हमारा जो अभिप्रेरणा थी वो टॉपिक कंप्लीट हो गया, चिंतन कंप्लीट हो गया, कल्पना कंप्लीट हो गया। और अब मैं आप लोगों को राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 एनसीएफ 2005 में कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो बातें हैं वही मैं आपको बताती हुई चलूंगी, ठीक है। एनसीएफ में अध्याय कितने हैं, फाइव। अगर आपसे क्वेश्चन पूछेगा एनसीएफ में अध्याय कितने हैं, फाइव, ठीक है। एनसीएफ की फुल फॉर्म क्या है, national curriculum framework, national curriculum framework.
जो कैरिकुलम है वो किससे बना बना है? कुरेरे से बना है। और कुरेरे का अर्थ क्या होता है? दौड़ का मैदान। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति कब आई थी? जो एनईपी है वो सबसे पहले राष्ट्रीय शिक्षा नीति कब आई थी? 1986। और उन्नीस सौ तिरानवे में प्रोफेसर यशपाल ने शिक्षा बिना बोझ के, क्या सेंटेंस दिया था? शिक्षा बिना बोझ के से प्रेरित होकर 2004 में प्रोफेसर यशपाल के नेतृत्व में एक समिति का गठन किया गया। प्रोफेसर यशपाल समिति के द्वारा 2005 में एनसीएफ का आलेख तैयार किया गया। तो फ्रेंड यहाँ से आपके पास इसको पढ़ना नहीं है, आपको यहाँ से क्वेश्चन निकालना है कि जो एनसीएफ 2005 है उसका जो प्रारूप है, उसका जो आलेख है वो किसने तैयार किया था? प्रोफेसर यशपाल समिति ने। प्रोफेसर यशपाल समिति ने किसके मार्गदर्शन में? एनसीईआरटी के मार्गदर्शन में, एनसीईआरटी के मार्गदर्शन में। जो इसके अंदर कितने विषय थे? 21 फोकस समिति के रूप में चर्चित, जो किस, किस किसके ऊपर चर्चित था? 21 फोकस समिति के रूप में चर्चित था। एनसीएफ 2005 के आलेख की शुरुआत सभ्यता और प्रगति रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित उदाहरण द्वारा की गई। जो एनसीएफ 2005 है उसकी शुरुआत भाई किससे प्रेरित होकर की गई थी? जो रविंद्रनाथ टैगोर थे, ठीक है, जिन्होंने एक आलेख लिखा था सभ्यता और प्रगति, उससे प्रेरित होकर एनसीएफ 2005 की क्या की गई है, प्रारूप तैयार किया गया। तो ये जो पॉइंट्स है ना, आपको यहीं से क्वेश्चन मिलेंगे, आपको इन्हीं पॉइंट्स को अपने दिमाग में रखना होता है, ठीक है। तो जो रविंद्रनाथ टैगोर का जो आलेख था वो क्या कह रहा था कि बालक उदारमन सृजनशीलता का भंडार होता है, उसे सृजनशील वातावरण में रखना चाहिए। ऐसा किसने कहा? रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा। एनसीएफ 2005 में वर्णित उद्देश्य, आपके पास ये जो पांच छह मैं आपको उद्देश्य बता रही हूँ इनको याद रखना है, क्योंकि अगर यहाँ से क्वेश्चन बनाएगा तो इस तरह से बता देगा कि इनमें से कौन सा एनसीएफ 2005 का उद्देश्य नहीं है। पहला उद्देश्य क्या है? पाठ्यक्रम के साथ साथ बाह्य वातावरण को जोड़ना। सिर्फ जो रटा रटाया ज्ञान है उसी को आगे नहीं बढ़ाना, उसको बाहर के वातावरण से जोड़कर भी बच्चे को पढ़ाना है, सिर्फ पाठ्यक्रम को ही लेकर के नहीं चलना। सेकंड, रटंत प्रणाली से मुक्त, रटवाना नहीं है, समझाना है, ठीक है। थर्ड, ज्ञान को पाठ्यक्रम पर केंद्रित नहीं रखा जाए, जो ज्ञान है उसको सिर्फ पाठ्यक्रम पर उसका नापतोल ना किया जाए। राष्ट्रीय मूल्यों का ज्ञान करवाते हुए राष्ट्रीय सभ्य नागरिक तैयार, जो राष्ट्रीय मूल्य हैं उनका ज्ञान करवाना है, राष्ट्रीय सभ्य नागरिक तैयार करने हैं। राष्ट्रगान, राष्ट्रगीत, इनका जो लगभग सेकंड थर्ड क्लास से ही स्टार्ट हो जाते हैं ना लेसन के अंदर आना, राष्ट्र, हमारा राष्ट्र पक्षी क्या है, राष्ट्र फूल क्या है, तो इसलिए राष्ट्रीय मूल्यों का क्या करवाना है, ज्ञान करवाना है। केवल सूचना को ज्ञान नहीं माना जाए, सिर्फ इंफॉर्मेशन दे दी और उसी को ज्ञान नहीं समझा जाए। स्वतंत्र रूप से सीखने के अवसर, सहशैक्षिक गतिविधियां, उन बच्चों को स्वतंत्र किया जाए, आराम से वो सीख सके। एनसीएफ 2005 से संबंधित अन्य विशेषताएं क्या क्या हैं वो उन पर भी एक थोड़ी सी नज़र डाल लीजिए। फ्रेंड्स, आप वीडियो को दो बार देख लीजिएगा और ये जो नोट्स हैं आपको शाम तक टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, तो वहाँ से इनका रिवीजन कर लीजिए। आपका अगर इस वाले HTET में अगर यहाँ से क्वेश्चन आएगा तो आप आराम से निकाल ले जाओगे।
प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा, जो प्राथमिक स्तर है, प्राइमरी लेवल है, उसके ऊपर मातृभाषा में शिक्षा देनी है। जो नई शिक्षा नीति आई है 2020, उसने भी इस चीज़ का समर्थन किया है। मूल रूप से प्राथमिक शिक्षा के लिए बनाया गया था। जो एनसीएफ 2005 है वो मोस्टली मतलब किसके लिए बनाया गया था, स्पेशली प्राथमिक शिक्षा के लिए। त्रिभाषा सूत्र होना चाहिए। त्रिभाषा सूत्र का समर्थन किसने किया है, एनसीएफ 2005 ने। और त्रिभाषा कौन कौन सी होंगी, राजभाषा, विश्व सामान्य भाषा और मातृभाषा, जहाँ वो जो वहाँ की लोकल लैंग्वेज होगी, ठीक है। दंड व भय वातावरण से मुक्त, कोई बच्चे को दंड और भय का डर नहीं होना चाहिए, ठीक है। अधिकतर अधिगम विद्यालय स्तर पर ही, जो ज़्यादातर जो अधिगम होगा, लर्निंग का जो प्रोसेस होगा वो विद्यालय स्तर पर ही कंप्लीट होना चाहिए। बाल केंद्रित विधियों का अधिकतम प्रयोग, सरल से कठिन, ज्ञात से अज्ञात, मूर्त से अमूर्त सूत्र का प्रयोग, सरल से कठिन, ज्ञात से अज्ञात, मूर्त से अमूर्त, इस तरह के सूत्रों का प्रयोग किया जाए। अब फ्रेंड्स आपके सामने आरटीई बताती हूँ। आरटीई से भी आपका क्वेश्चन जरूर आएगा। तो आरटी है, आरटी की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी, राइट टू एजुकेशन। आरटी की full form right to education. Friends हो सकता है आपको ये आधे घंटे की वीडियो मिले, 20 मिनट की, 30 मिनट की, 40 मिनट की, देखती हूँ कितने मिनट की रिकॉर्ड हो पाती है, लेकिन आप लोग यकीन कीजिएगा यहाँ से आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। तो वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे भी आगे और इसी तरह की वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करेगा। मैं आगे आप लोगों की इसी तरह से हेल्प करती रहूँगी। और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, जो राइट टू एजुकेशन है आरटीई 2009, 1 दिसंबर 2022 को छियासीवां संविधान संशोधन जो था, अनुच्छेद 21 ए शिक्षा अधिकार। अब देखिए शिक्षा का जो अधिकार है वो किसके अंदर है, अनुच्छेद 21 ए के अंदर है। जोड़ा गया इक्यावन ए दायित्व तो सरकार एवं अभिभावक पर 20 जुलाई 2009 को राज्यसभा में पारित हुआ, 4 अगस्त 2009 को लोकसभा में पारित हुआ, फरवरी 2010 में भारत सरकार द्वारा आदेश जारी हुआ। उस समय पे राष्ट्रपति कौन थी, प्रतिभा पाटिल थी। यहाँ पे क्या याद रखना है आपको, जब आरटीई 2009 जब लागू हुआ तो राष्ट्रपति कौन थी, प्रतिभा पाटिल थी। प्रधानमंत्री कौन थे, मनमोहन सिंह थे। लागू कब हुआ, बना 2009 में था, लेकिन ला, लागू 1 अप्रैल 2010 को। लागू कब हुआ, आरटीई 2009 कब लागू हुआ, 1 अप्रैल 2010 से लागू हुआ, ठीक है। तो इसको याद रखना है। बाकी और आपके लिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट मैं आपको बताती हुई चलूंगी। आरटीआई में कितने अध्याय हैं, कितने चैप्टर हैं, 7 अध्याय हैं। कितनी धाराएं हैं, 38 धाराएं हैं, एक अनुसूची है, ठीक है। आरटीई 2009 में 7 अध्याय हैं, 38 धाराएं हैं और एक अनुसूची है। शिक्षक छात्र अनुपात, इसको भी देख लेना। प्राथमिक लेवल पर शिक्षक छात्र अनुपात कितना होना चाहिए, चालीस अनुपात एक, और उच्च प्राथमिक पर पैंतीस अनुपात एक। दो सौ दिन प्रति स्तर आठ सौ कालांश, आठ सौ पीरियड, दो सौ दिन, दो सौ बीस दिन प्रति स्तर एक हजार कालांश। पैंतालीस घंटे प्रति सप्ताह तैयारी व शिक्षण के, तैयारी व शिक्षण के टोटल मिलाकर के कितने घंटे दिए गए हैं कि टीचर को, पैंतालीस घंटे, ठीक है। धारा तीन में छह से चौदह वर्ष के बालकों की अनिवार्य शिक्षा व्यवस्था पर विचार किया गया है। धारा तीन के अंदर छह से चौदह वर्ष के।
धारा चार में बालक को कक्षा में प्रवेश आयु स्तर पर, आयु स्तर पर बालक को कक्षा में प्रवेश दिया जाए। धारा दस के अनुसार बालकों के विद्यालय से जोड़ने का दायित्व तो माता पिता पर होना चाहिए। इसको याद रख लेना। धारा बारह, पच्चीस परसेंट सीटें गरीब परिवार बालक, जो पच्चीस परसेंट सीट है उन पर गरीब परिवार बालक होंगे। और एक बार इसको थोड़ा सा पढ़ लेना, ठीक है, नोट से। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैं आपको बताती हुई चल रही हूँ। अब देखो इंपॉर्टेंट यहाँ पे आ गया धारा इक्कीस। धारा इक्कीस के अंदर क्या है, स्कूल मैनेजमेंट कमेटी एसएमसी का गठन। एसएमटी का एसएमसी का गठन किस धारा के अंदर है, धारा इक्कीस के अंदर है। School management committee full form भी याद रखनी है। पिचहत्तर परसेंट जो सदस्य होंगे वो अभिभावक होंगे, पचास परसेंट सदस्य क्या होंगी, महिलाएं होंगी। पचहत्तर परसेंट सदस्य कितने क्या होंगे, अभिभावक। वर्तमान में सोलह, अभिभावक बारह और महिलाएं कितनी हैं, छह। धारा तेईस में शिक्षक की योग्यता का निर्धारण, जो पात्रता परीक्षा है जो हम देते हैं HTET जो देने जा रहे हो उसका जो वो किस धारा के अंदर है, धारा तेईस में। शिक्षक की योग्यता का निर्धारण किस धारा के अकॉर्डिंग दिया हुआ है, धारा तेईस में। धारा तीस के अकॉर्डिंग आठवीं बोर्ड परीक्षा की अनिवार्यता समाप्त कर दी गई है। तो यही आरटी से आपके पास क्वेश्चन मिलेंगे, आपको इनको अच्छे से कर लेना है फ्रेंड्स कि जो आरटी दो हज़ार नौ है वो लागू कब हुआ, एक अप्रैल दो हज़ार दस से लागू हुआ, ठीक है। और क्या क्या बात मैंने जो जो आपको इंपॉर्टेंट बताए हैं उनको एक बार दोबारा से देख लेना। उसमें सात अध्याय हैं, अड़तीस धाराएं हैं, एक अनुसूची है। धारा तीन के अनुसार छह चौदह वर्ष के बालकों का अनिवार्य शिक्षा पर अधिकार होना चाहिए। प्राथमिक में चालीस अनुपात एक रेशियो होता है, यानी चालीस विद्यार्थी एक टीचर। उच्च प्राथमिक में पैंतीस रेशियो एक होता है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक हम देखते हैं नैतिक विकास का सिद्धांत, जो कि अमेरिकन जो हमारे मनोवैज्ञानिक थे कोलबर्ग, उन्होंने दिया था। फ्रेंड्स इस वीडियो में हम सिर्फ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को करते हुए चल रहे हैं जहां से आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आने हैं। नैतिक विकास का सिद्धांत किसने दिया था? अमेरिकी वैज्ञानिक कोलबर्ग ने दिया था। इससे पहले मैं दो वीडियो और बना चुकी हूँ बीस बीस पच्चीस मिनट की, अगर आप लोगों ने वो नहीं देखे हैं तो वो भी देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका मैं लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगी। नैतिक विकास का सिद्धांत किसने दिया भाई? अमेरिकन जो मनोवैज्ञानिक थे कोलबर्ग ने दिया। इन्होंने किस कहानी का जिक्र किया था इसके अंदर? हैंस की दुविधा, जो ये था कहानी के माध्यम से हैंस की दुविधा जो कहानी थी वहां से इसको निकाला था नैतिक विकास सिद्धांत को, ठीक है। उन्नीस सौ चौरासी में psychology of moral development book भी आई इनकी, साइकोलॉजी ऑफ मोरल डेवलपमेंट। जो उन्होंने अमेरिकन जो कोलबर्ग ने जो सिद्धांत दिया था वो उन्नीस सौ अट्ठावन में दे दिया था, लेकिन उन्नीस सौ इक्यासी और चौरासी में इसके अंदर क्या हुआ, संशोधन हुआ। अब इसके कितने स्टेज हैं वो स्टेज देखते हैं। तीन स्टेजेज होती हैं, ठीक है। कौन कौन सी? पूर्व परंपरागत और पूर्व रूढ़िवादी, फिर आगे इनकी दो दो इनके चरण होते हैं, ठीक है। पूर्व परंपरागत, पूर्व रूढ़िवादी, प्री कॉन्वेंशनल, जो कहाँ से कहाँ तक होती है, तीन से नौ वर्ष तक होती है। पूर्व परंपरागत, पूर्व रूढ़िवादी, प्री कॉन्वेंशनल।
तीन से नौ वर्ष की अवस्था में। इस अवस्था में नैतिक आचरण दो प्रकार के होते हैं, दो चरणों में इसको विभाजित किया गया है, दंड या आज्ञा पालन उन्मुखता, साधनात्मक या पुरस्कार उन्मुखता। जो तीन से छह वर्ष का जो, अब यहाँ से, यहाँ पर कितनी एज लिमिट दी हुई थी, तीन से नौ वर्ष, पूर्व परंपरागत और पूर्व रूढ़िवादी प्री कॉन्वेंशनल तीन से नौ वर्ष, ठीक है। अब उसको आगे दो सब स्टेज में, दो चरणों में डिवाइड कर दिया। फर्स्ट क्या, दंड और आज्ञा पालन उन्मुखता, और सेकंड क्या, साधनात्मक या पुरस्कार उन्मुखता। जो दंड और आज्ञा पालन उन्मुखता होती है, लगभग तीन से छह वर्ष के जब बच्चे होंगे, दंड के भय से या बड़ों की आज्ञा का पालन करेंगे, दंड के भय से, ठीक। और जो छह से नौ वर्ष के जब वो होने लगते हैं तो साधनात्मक या पुरस्कार, जब एक बालक किसी पुरस्कार प्राप्ति के लालच से नैतिक आचरण करता है तो वो क्या होगा, और उसी में अपना भला समझता है, तो वो हमारी कौन सी स्टेज होती है, साधनात्मक। अब आपके पास क्वेश्चन किस तरह से आएगा, भाई एक जो बालक है वो क्या करता है, पुरस्कार प्राप्ति के लालच से नैतिक आचरण प्रदर्शित कर रहा है पुरस्कार प्राप्ति के, तो वो किस उम्र का होगा और वो किस स्टेज के अंदर होगा, तो वो किस स्टेज के अंदर होगा, पूर्व परंपरागत का कौन सा सब स्टेज, साधनात्मक या पुरस्कार उन्मुखता, ठीक है। तो पूर्व परंपरागत के टू सब स्टेज हो गए, दंड और आज्ञा पालन उन्मुखता, साधनात्मक या पुरस्कार उन्मुखता, ठीक। नेक्स्ट हमारे पास स्टेज जो आ जाती है, नेक्स्ट स्टेज आ जाती है परंपरागत रूढ़िवादी कॉन्वेंशनल स्टेज, ठीक है। परंपरागत या रूढ़िवादी नौ से पंद्रह वर्ष के जो बच्चे हैं वो परंपरागत और रूढ़िवादी में आएंगे, ठीक है। बालक परंपराओं को समझने लगता है, रूढ़िवादी बालक परंपराओं को समझने लगता है। अच्छा बालक अच्छी बालक उन्मुखता, इसमें भी दो सब स्टेज होंगी। तीन कितने दिए हैं, तीन उसने स्टेज दी हैं, बाकी उन तीनों के भी आगे क्या है, दो दो पार्ट हैं, तो टोटल कितने हो गए, सिक्स हो गए। अच्छा बालक अच्छी बालक उन्मुखता, नौ से जो बारह वर्ष का जो बच्चा होगा वो अपनी प्रशंसा सुनने के प्रयास में नैतिक आचरणों का प्रदर्शन करता है। अपनी प्रशंसा, अब पूछ लेगा कि भाई एक जो बच्चा है, सीमा एक बच्ची है, वो क्या करती है, अपनी प्रशंसा सुनने के प्रयास में नैतिक आचरण का प्रदर्शित करती है, तो वो कोलबर्ग के अनुसार कौन से वर्ग में आएगी, तो कौन से वर्ग में आएगी, परंपरागत या रूढ़िवादी में, और उसमें भी अच्छा बालक अच्छी बालक उन्मुखता में आएगी, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है सामाजिक व्यवस्था की उन्मुखता। जब बारह से पंद्रह वर्ष का जब बच्चा होने लगता है तो वो क्या करता है, उसके जो मॉरल थे वो क्या होने, वो परिपक्व होने लगता है, ठीक है। सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए नैतिक आचरण करता है। अब वो किस लिए करता है, सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए, वो समाज के प्रति थोड़ा थोड़ा समझने लगता है। नेक्स्ट स्टेज आ जाती है लास्ट, लास्ट स्टेज, उत्तर परंपरागत पश्च रूढ़िवादी, पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज। पंद्रह वर्ष से जो अधिक बच्चे होंगे वो परंपराओं से ऊपर उठकर आचरण करते हैं। इसके अंदर भी दो सब स्टेज होंगी, सामाजिक बंधन उन्मुखता और सार्वत्रिक नीति उन्मुखता। सामाजिक बंधन उन्मुखता पंद्रह से अठारह वर्ष और अठारह वर्ष से अधिक वाले में सार्वत्रिक नीति उन्मुखता। जो पंद्रह वर्ष से अठारह वर्ष के बीच में होता है सामाजिक बंधन उन्मुखता होती है। इस चरण में पूर्ण परिपक्व हो जाने के कारण क्या सही है, क्या गलत है, क्या होना चाहिए आदि पर विचार करते हुए आचरणों का प्रदर्शन करता है या सामाजिक बंधनों को ध्यान में रखकर आचरण करता है, तो वो किसके अंदर आता है, सामाजिक बंधन उन्मुखता में आता है। जबकि जो सार्वत्रिक नीति उन्मुखता होती है, इस चरण में व्यक्ति सार्वभौमिक व्यवहार की नीति को ध्यान में रखते हुए अच्छे नैतिक आचरण व्यवहार को अपनाता है।
कि वो सारे तरफ देखता है कि जो सार्वत्रिक नीति उन्मुखता है, सभी कैसा प्रदर्शन कर रहे हैं, तो मुझे भी अच्छा नैतिक आचरण करना है। तो इस तरह के व्यवहार को 18 वर्ष से अधिक होने के बाद वो अपनाने लगता है, तो वो सार्वत्रिक नीति उन्मुखता से आता है। इससे हमारे पास कॉन्क्लूजन क्या लिखना, कोलबर्ग ने कितनी अवस्थाएं दी थी, 3 अवस्थाएं दी थी। प्रत्येक चरण में दो दो चरण बताए हैं, तो टोटल कितने चरण हो गए, 6 चरण हो गई। अवस्थाएं पूछे तो 3 हो गई, चरण पूछे तो 6 हो गई। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आ जाता है अधिगम, अधिगम लर्निंग। सामान्यतः हम क्या करते हैं भाई, जब सीखते हैं उसी को क्या मान लेते हैं, अधिगम मान लेते हैं। लेकिन केवल सीखना ही क्या नहीं है, अधिगम नहीं है। सीखने के बाद यदि वह व्यवहार हमारे व्यवहार में स्थायी हो जाता है तो वही क्या कहलाता है, अधिगम कहलाता है। सिर्फ सीख लेना अधिगम नहीं है, वही व्यवहार हमारे व्यवहार में स्थायी हो रहा है तो वही क्या कहलाता है, अधिगम कहलाता है। अब देखो कुछ जो मनोवैज्ञानिक हुए हैं उन्होंने जो मेन मेन डेफिनेशन दी है वो मैंने नोट की हुई है, तो आप भी उन डेफिनेशन को नोट कर सकते हैं और याद कर सकते हैं, क्योंकि डेफिनेशन बहुत पूछी जाती है HTET के एग्जाम में। सार्टेन के अनुसार प्रतिदिन होने वाले नए नए अनुभवों के कारण हमारे व्यवहार में आने वाले स्थायी परिवर्तन को ही क्या कहते हैं, अधिगम कहते हैं। भाई नए नए अनुभवों के आधार पर जो स्थायी परिवर्तन आता है हमारे व्यवहार में, ऐसा किसने कहा है, सार्टेन ने कहा है। सार्टेन स्थायी, सार्टेन स्थायी, स्थायी परिवर्तन सार्टेन, तो वो क्या होता है, अधिगम होता है। इस तरह से चीज़ों को दिमाग में सेट कर लेना। सार्टेन ने स्थायी परिवर्तन की बात कही है, तो आप जब इस डेफिनेशन को देखोगे, ऑप्शन को देखोगे तो आंसर क्या कर दोगे, सही कर दोगे। वुडवर्थ ने क्या कहा है, सीखना विकास की प्रक्रिया है। अब भाई सार्टेन से स्थायी परिवर्तन बताया मैंने आपको। अब देखो वुड और वी, वी दोनों में आ रहा है, वुडवर्थ विकास। जब वहां पर सीखना को विकास की प्रक्रिया बताएगा तो वो किसने दी है, वुडवर्थ ने दी है। इस तरह से चीज़ों को आपको याद करना होता है। अधिगम की अवधारणाएं, वुडवर्थ ने और क्या कहा है अधिगम के बारे में, नवीन ज्ञान एवं प्रतिक्रियाओं को अर्जित करना ही अधिगम है। अवधारणाएं दी हैं वुडवर्थ ने, नवीन ज्ञान एवं प्रतिक्रियाओं को अर्जित करना ही क्या है, अधिगम है। गिलफोर्ड ने व्यवहार के कारण व्यवहार में आने वाला स्थायी परिवर्तन, गिलफोर्ड ने इसको याद रखना, व्यवहार के कारण व्यवहार में आने वाला स्थायी परिवर्तन क्या कहलाता है, अधिगम कहलाता है। ऐसा किसने कहा है, गिलफोर्ड ने कहा है। स्किनर ने व्यवहार में उत्तरोत्तर अनुकूल ही, व्यवहार में उत्तरोत्तर अनुकूल ही क्या है, अधिगम है। ये याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Crow and Crow, Crow and Crow ने क्या कहा है, नया ज्ञान आदत अभिवर्ती, नया ज्ञान आदत अभिवर्ती। दोबारा बोलो, नया ज्ञान आदत अभिवर्ती। इनको, इनके अर्जन को जो अधिगम बताएगा वो कौन बताएगा, क्रो एंड क्रो। गेट्स एवं साथी ने अनुभव एवं प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में स्थायी उन्नयन ही अधिगम है। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी इसको देख लेना, ठीक है। नेक्स्ट अधिगम की विशेषताएं आ जाती हैं। आपसे ऑप्शन दे देगा कि इनमें से अधिगम की विशेषता कौन सी नहीं है, ठीक है। अधिगम अनुभवों का परिणाम है। अधिगम किसका परिणाम है, अनुभवों का परिणाम परिणाम है। अधिगम सदैव अर्जित व्यवहार है, अर्जित होता है अधिगम, अनुभवों का परिणाम है। अधिगम एक प्रकार से क्या है, सीखना है। अधिगम सार्वभौमिक होता है, जरूरी नहीं है कि जब हम कॉपी पेन लेकर के बैठे हों तभी हम सीख रहे हों, अधिगम तो कहीं भी कभी भी हो सकता है, सार्वभौमिक है, ठीक है। अधिगम कार्य एवं परिणाम है। अधिगम क्या है भाई, उत्पादन है, प्रोडक्शन होता है अधिगम में।
अधिगम अनुभवों का संगठन है, अनुभव एवं प्रशिक्षण का परिणाम है, आदतों के निर्माण की प्रक्रिया है, क्योंकि अधिगम से ही हमें आदतें निर्मित होती हैं, और अधिगम क्या है, व्यवहार में परिवर्तन है। अगर आपने इनको देखा है, सुना है, तो आप इनसे आने वाला क्वेश्चन गलत नहीं कर पाओगे, ठीक है। उसके बाद क्या आ जाता है, नेक्स्ट टॉपिक आपके पास आ जाता है अधिगम के पठार। देखिए, सामान्य रूप से सीखने वाला बालक जब सीखने के दौरान कोई रुकावट महसूस करता है तो वहीं क्या कहलाता है, अधिगम का पठार बन जाता है वहीं पर, ठीक है। अधिगम का पठार भाई एक तरह से सीख रहे हो, ठीक है, लेकिन फिर उसमें क्या आने लगती है, रुकावट महसूस करता है, तो वही क्या हो जाएगा, अधिगम का पठार कहलाएगा, ठीक है। दो सीखने की अवस्थाओं के बीच आने वाली रुकावट या बाधा को ही क्या कहते हैं, अधिगम का पठार कहते हैं, ठीक। जैसे कि पहले सीख रहा है और फिर क्या आ गया, सीखना बंद हो गया, अधिगम में पठार आ गया। हम पढ़ रहे होते हैं लेकिन धीरे धीरे हम क्या होने लगते हैं, बोर होने लगते हैं, तो हमारे रुकावट महसूस करते हैं, उस रुकावट को ही क्या कहते हैं, अधिगम का पठार कहते हैं। लेकिन जैसे ही हम दोबारा से थोड़ा सा हमें आलस आ रहा था इसलिए हमें पठार आ गया था, लेकिन हम दोबारा से थोड़ा सा टहल लिए और दोबारा से पढ़ना स्टार्ट कर दिया, तुरंत हम क्या हो गए हैं, एक्टिव हो गए हैं, तो वो हमारा फिर पुनः सीखना प्रारंभ हो जाता है, ठीक है। जो अधिगम पठार बनने के जो कारण है वो देखो क्या क्या हो सकते हैं। आपसे पूछ लेगा कि इनमें से अधिगम पठार बनने का कारण कौन सा नहीं है, तो इनको भी आपको अच्छे से देखना है। बालक की सीखने की इच्छा, भाई सीखने की इच्छा होनी चाहिए। शिक्षक की जो शिक्षण विधि है वो अच्छी होनी चाहिए। विषय वस्तु की प्रकृति अच्छी होनी चाहिए, उसमें थकान नहीं होनी चाहिए। बिंदु का परिवर्तन, सीखने का समय, जो अधिगम का पठार जो बनने के कारण है, बालक की सीखने की इच्छा, कितनी सीखने की इच्छा है, उसके अंदर कितनी जिज्ञासा है। अब जैसे आप लोग ही हो, अगर आप लोगों को इस वीडियो को कंप्लीट देखना है तो आपके अंदर क्या होना चाहिए, एक मोटिव होना चाहिए कि हाँ हमें HTET के एग्जाम को क्लियर करना है और हम इस वीडियो को देखेंगे तो हमारे सात आठ नंबर तो पक्के हो ही जाएंगे, तभी आप उसको अच्छे से सीख पाओगे। अगर आपने सीखने की इच्छा ही नहीं होगी तो नहीं कर पाओगे। बालक, अब मैं आपको जो शिक्षण विधि पढ़ा रही हूँ, मैं आपको जैसे पढ़ा रही हूँ, अगर मैं बिल्कुल रफ तरीके से आपको पढ़ाने लगूँ तो आपको समझ में आएगा नहीं समझ में आएगा ना। तो जो शिक्षक की शिक्षण विधि है वो भी अधिगम पठार बनने के लिए एक तरह से कारक होती है। विषय वस्तु की प्रकृति, अब आप लोग सोचेंगे ये हमारे काम का ही नहीं है तो आप हम इसको क्यों पढ़ेंगे, ठीक है। तो विषय वस्तु की प्रकृति देखी जाएगी, थकान देखी जाएगी, अगर पहले से ही कोई थका हुआ है तो वो कैसे पढ़ाई कर पाएगा। बिंदु का परिवर्तन, सीखने का समय, ठीक है। अब आ जाते हैं अधिगम वक्र। अधिगम वक्र जो बनती है, किसी भी बालक के सीखने की मात्रा एक समान नहीं रहती, बालक उसमें परिवर्तन आता रहता है। इसके आधार पर सीखने के वक्र चार प्रकार के हो सकते हैं। सीखने के वक्र चार प्रकार के हो सकते हैं, सकारात्मक, नकारात्मक, सरल रेखीय, एस यू आकार, अधिगम वक्र। सकारात्मक, नकारात्मक, सरल रेखीय, एस यू आकार, अधिगम वक्र। तो देखिए फ्रेंड्स, सकारात्मक अधिगम वक्र जब एक बालक प्रारंभ में मंद गति से सीखता है और बाद में उसके सीखने की गति क्या हो जाती है, तेज हो जाती है। पहले आपने मेरी वीडियो खोली, आपको कुछ इंटरेस्टेड नहीं लगा, आप धीरे धीरे कर रहे थे, पता नहीं इंपॉर्टेंट है या नहीं है, लेकिन जैसे ही आपने आगे आने वाले टॉपिक्स को देखा, आपको लगा हाँ ये तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, आपके सीखने की गति क्या हो गई, ऑटोमेटिक से तेज हो गई। तो ये किस तरह का वक्र बन गया, सकारात्मक अधिगम वक्र बन गया। ठीक है, नकारात्मक अधिगम वक्र, आप इसको पढ़ रहे थे लेकिन आपको बीच में आपके क्या काम याद आ गए, जो आपके घर के काम थे वो याद आ गए, आपने क्या कर दिया, इसके अंदर इंटरेस्ट लेना बंद कर दिया और फिर एक टाइम ऐसा आया कि आपने बिल्कुल ही सीखना बिल्कुल ही धीमा कर दिया। जब बालक प्रारंभ में तो तेजी से सीखा लेकिन बाद में उसका सीखना मंद हो जाता है, तो वो क्या कहलाता है, नकारात्मक अधिगम वक्र। सरल रेखीय अधिगम वक्र, सीखने के दौरान एक बालक जब सदैव एक समान उन्नति को दर्शाता है। अब आप इस वीडियो को शुरू से देखने लगे और उसी गति से आप इसको देख रहे हैं क्योंकि आपको इसको कंप्लीट करना है, इसके नोट्स बनाने हैं, तो वो क्या हो गया, सरल रेखीय अधिगम वक्र, सदैव एक समान गति से उसको सीखे जा रहा है। एस यू आकार अधिगम वक्र क्या होता है, जब एक बालक की अधिगम से संबंधित उन्नति सदैव समान नहीं रहती बल्कि उसमें बार बार में क्या आते रहते हैं, उतार चढ़ाव, अप एंड डाउन आते रहते हैं, तो वहां पर कौन सी वक्र बनती है, एस यू आकार अधिगम वक्र बनती है। अधिगम वक्र बनने के कारण क्या क्या है, विषय वस्तु की प्रकृति एवं जटिलता, शिक्षण विधि एवं शिक्षक का व्यवहार, सीखने की इच्छा, वही जो पठार बनने के कारण थे, सीखने का उद्देश्य। जब आपका उद्देश्य ही क्लियर नहीं है तो आप लोग क्या सीखोगे, सीखने की गति, परिपक्वता, आयु पर निर्भर, ये सब क्या है भाई, अधिगम वक्र बनने के कारण है। तो फ्रेंड चलिए मैं आज वाली वीडियो को तो यहीं पे एंड कर रही हूँ। बाकी आपको और भी नोट्स चाहिए तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं फटाफट से इनको अभी नाइट में तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा, लेकिन कल मॉर्निंग में कोशिश करूँगी कि 10 बजे तक मैं आपके पास ये एक और वीडियो प्रोवाइड कर दूँ, जिसके अंदर हम एरिक एरिक्सन का मनोसामाजिक सिद्धांत, गैसले गैसेल का सिद्धांत, थॉर्नडाइक की थ्योरी एंड ब्रोन फैन ब्रेबर, सॉरी क्या बोलते हैं उसको, बेन फ्रोन ब्रेनर, उसकी थ्योरी, उनको और पढ़ लें। पर्सनैलिटी वाला टॉपिक, बुद्धि वाला टॉपिक, उनको और पढ़ लें, तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बस वो आपकी लास्ट वीडियो होगी। तो इस वीडियो के नीचे आप लोग जितने ज़्यादा कमेंट करेंगे उतनी जल्दी मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना दूंगी। क्योंकि फ्रेंड्स हमने आज क्या पढ़ा, मोटिवेशन टॉपिक पढ़ा ना, तो मुझे भी मोटिवेशन ज़रूरी है ना। जितना आप लोग मुझे मोटिवेट करोगे मैं भी आप लोगों की उसी तरह से हेल्प करती करती रहूँगी। आप लोग समझ सकते हैं कि किसी काम को करने का मन तभी करता है जब उस पर क्या होता है, पॉजिटिव रिस्पॉन्स होता है। तो अगर आप लोगों को नेक्स्ट पार्ट चाहिए जिसके अंदर मैंने आपको जो टॉपिक बताए हैं ये टॉपिक हम कवर करेंगे, एक शॉर्ट एंड स्वीट रिवीजन करेंगे इसी तरह से, तो आप लोगों को कमेंट ज़रूर करना है। और आप लोगों को वीडियो कैसी लगी ये राय भी अपनी कमेंट बॉक्स में ज़रूर देनी है। तब तक के लिए मैं आप लोगों से विदा लेती हूँ। आप लोग पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, मस्त रहिए और स्वस्थ रहिए।